नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। यदि आपसे पूछा जाए कि मधुमक्खियां हमारे लिए क्यों ज़रूरी हैं, तो आप में से ज़्यादातर लोग यही कहेंगे कि मधुमक्खियों से हमें शहद मिलता है। पर मधुमक्खियां सिर्फ शहद ही नहीं बनाती, बल्कि हमारे जीने के लिए और हमारे पर्यावरण के लिए मधुमक्खियां बहुत खास काम करती हैं। और ये भी कहा जाता है कि मधुमक्खियों के ना होने पर हम सभी का जीवन खतरे में पड़ सकता है। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम जानेंगे कि मधुमक्खियां हमारे और पृथ्वी पर जीवन के लिए क्यों ज़रूरी हैं, और साथ ही हम जानेंगे कुछ और भी बहुत सी रोचक बातों के बारे में। और हाँ, ये वीडियो बड़ा होने की वजह से हमने इसे दो भागों में बनाया है। इस वीडियो को देखने के बाद इसका अगला भाग भी अवश्य देखें। अगला भाग भी अपलोड किया जा चुका है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए और आप इससे कुछ नया सीखें तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हमारे जानकारी भरे वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। मैं हूं kamal nishad और आप देख रहे हैं हमारा चैनल dearmaster. सोचकर लगता है कि इतनी छोटी सी मधुमक्खी या इतना छोटा सा कीड़ा हमारे या हमारी पृथ्वी के लिए क्या कर सकता है। और क्या आपने कभी ये सोचा है कि पेड़ पौधों में प्रजनन कैसे होता है? क्या गाय और बैल की तरह, शेर और शेरनी की तरह, आदमी और औरत की तरह पेड़ पौधों में भी नर और मादा होते हैं? चलिए पता लगाते हैं। तो आइए स्क्रीन पर देखें। मनुष्यों या ज़्यादातर स्तनधारी जीवों में प्रजनन कैसे होता है? मनुष्यों या ज़्यादातर स्तनधारी जीवों यानी mammals में प्रजनन के लिए नर और मादा की जरूरत पड़ती है, यानी मेल और फीमेल की आवश्यकता होती है। मेल और फीमेल को मिलन के लिए एक दूसरे के पास आना पड़ता है। इसके बाद मेल के स्पर्म फीमेल के एग को फर्टिलाइज या निषेचित करने के लिए आगे बढ़ते हैं और इनमें से कोई एक इस एग तक पहुंच जाता है और एग में प्रवेश करके एग को फर्टिलाइज करने में सफल हो जाता है। ये एग या भ्रूण फीमेल के गर्भ में विकसित होता है और यदि सब कुछ सही रहा तो एक निश्चित समय बाद बच्चे का जन्म होता है। ये तो हुई mammals की बात। अब आगे जानते हैं पौधों के बारे में। पेड़ पौधों में प्रजनन कैसे होता है? क्या पेड़ पौधों में भी नर और मादा होते हैं? और परागण या pollination क्या है? अलग-अलग पेड़ पौधों में वैसे तो संतान उत्पत्ति के कई तरीके होते हैं, जैसे कलम द्वारा, जड़ों द्वारा, बीजों द्वारा। पर क्या पेड़ पौधों में भी नर और मादा होते हैं? इसे समझने के लिए यहाँ ध्यान दीजिए। उदाहरण के लिए हम आम के फल को लेते हैं। आम के पेड़ या ज्यादातर पेड़ पौधों का जीवन चक्र कुछ इस तरह का होता है। बीज से पौधे का जन्म होता है, फिर पौधा बड़ा हो जाता है और जब यह फलने के लिए तैयार होता है तो सबसे पहले इस पर फूल खिलते हैं, फूल के बाद फल लगते हैं और फलों से नए बीज मिलते हैं। पर इस पूरे चक्र में एक खास हिस्सा गायब है। जी हाँ, प्रजनन वाला हिस्सा।
जो कि यहाँ पाया जाता है फूल से फल बनने के बीच में, और यहीं पर जरूरत पड़ती है मेल और फीमेल की। जी हाँ, पेड़ पौधे में भी मेल और फीमेल होते हैं और ज्यादातर मेल और फीमेल होते हैं पेड़ की बजाय इन फूलों में। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। अब आप सोच रहे होंगे कि फूलों में मेल और फीमेल यानी नर और मादा कैसे हो सकते हैं, तो ये जान लीजिए कि इन फूलों में मेल और फीमेल दोनों के अंग होते हैं। इसका मतलब है कि एक पौधे में सिर्फ एक मेल और फीमेल नहीं होती, बल्कि जितने फूल खिलते हैं लगभग उन सभी फूलों में मेल और फीमेल होते हैं। और अगर इस मेल और फीमेल के बीच ठीक से प्रजनन होता है तो फसल की पैदावार अच्छी होती है और हमें बहुत सारे आम खाने को मिल सकते हैं। अगर प्रजनन ठीक से ना हुआ तो ये फूल सूख कर नीचे गिर जाएंगे और फल नहीं बनेंगे। अब हम एक फूल को लेते हैं और इसे विस्तार से समझते हैं। आम का फूल बहुत छोटा होता है, इसलिए हम इसकी जगह इस गुड़हल यानी हिबिस्कस के फूल को ले रहे हैं, जो देखने में थोड़ा बड़ा होता है। वैसे ज्यादातर फूलों की संरचना लगभग एक सी ही होती है, इसीलिए यदि आप किसी एक फूल के बारे में ठीक से जान लें तो बाकी फूलों के बारे में समझना थोड़ा आसान हो जाएगा। यहाँ जिनके नाम हमने नीले रंग में लिखा हुआ है ये पुरुषों वाले प्रजनन अंग हैं, और जिनके नाम यहाँ गुलाबी रंग में लिखे हुए हैं ये महिलाओं के प्रजनन वाले अंग हैं। ये जो आप पतली संरचना और पीला हिस्सा देख रहे हैं ये मेल के प्रजनन वाले अंग हैं, जिसे हिंदी में पुंकेसर और इंग्लिश में स्टामन कहते हैं। इससे सूखे पाउडर जैसा पराग निकलता है, जिसे इंग्लिश में पॉलन कहते हैं। ये पॉलन प्रजनन के लिए इस फीमेल के प्रजनन अंग के पास जाना चाहता है, पर आप जानते ही हैं कि ज्यादातर पेड़ पौधे अपने आप हिल-डुल नहीं सकते, तो ये मेल इस फीमेल से मिलन कैसे कर पाएगा? इन दोनों को मिलाने के लिए फूल बड़ी चालाकी से किसी और की मदद लेता है। जी हाँ, फूल अपने आप में अच्छी सी खुशबू पैदा करता है, सुंदर दिखने वाला आकर्षक रूप धारण करता है, और सबसे खास बात है कि फूल अपने अंदर एक मीठा रस पैदा करता है। इन सभी चीजों से आकर्षित होकर भौरें, तितलियां, मधुमक्खियां, चींटियां और कुछ पंछी आदि मीठे रस को पीने के लिए इन फूलों के पास आते हैं। मधुमक्खियों के बारे में हम आगे विस्तार से बात करेंगे। जब ये छोटे जीव इस फूल पर चलते फिरते हैं तो फूलों का ये पराग यानी ये मेल वाला अंग इन जीवों के शरीर पर चिपक जाता है, और जब ये जीव इस फीमेल वाले प्रजनन अंग के पास आते हैं तो ये पराग या पॉलन इस फीमेल वाले प्रजनन अंग के पास पहुंच जाता है, और इस तरह से ये जीव मेल अंग को फीमेल के पास पहुंचा देते हैं। जैसे ही ये पॉलन महिला वाले अंग को छूता है तो ये पॉलन इस फीमेल वाले अंग के अंदर चला जाता है। फूल के इस भाग में एक लिक्विड होता है, पॉलन इस लिक्विड में तैरकर यहाँ नीचे तक पहुंच जाता है। इस यात्रा में पॉलन दो हिस्सों में बंट जाता है। ये दो मेल गैमेट अंडाशय यानी ओवरी तक सफर करते हैं। इनमें से एक सेंट्रल सेल को निषेचित करके एंडोस्पर्म बनता है और दूसरा एग सेल को निषेचित करके एम्ब्रो बनता है। उसके बाद ओव्यूल से बीज यानी सीड बनता है और फलों वाले पेड़ में ओवरी से फल बन जाता है।
यही सब पूरे पेड़ के लगभग हर फूल के साथ होता है और बहुत सारे फल तैयार हो जाते हैं। तो अब आप जान गए हैं कि पेड़ पौधों में प्रजनन कैसे होता है। इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। परागण के प्रकार। जब एक ही फूल के मेल पार्ट या पॉलन उसी फूल के फीमेल पार्ट से मिलते हैं तो उसे स्वपरागण या सेल्फ pollination कहते हैं। जब एक पेड़ या पौधे से एक फूल का पॉलन उसी पेड़ के दूसरे फूल के फीमेल पार्ट से मिलता है तो इसे गाइतनोगमी कहते हैं। जब एक पेड़ या पौधे के पॉलन उसी प्रजाति के दूसरे पेड़ के फीमेल पार्ट से मिलता है तो इसे क्रॉस pollination कहते हैं। इन तीनों परागण के कुछ फायदे और नुकसान हैं। इस पहले और दूसरे वाले परागण या pollination में मेल और फीमेल पार्ट एक दूसरे के बहुत पास होते हैं। इससे pollination थोड़ा आसान हो जाता है क्योंकि पॉलिनेटर्स को पॉलन लेकर बहुत दूर तक नहीं जाना पड़ता। पर इस pollination का एक नुकसान ये है कि इसमें मेल और फीमेल एक ही पेड़ से होते हैं, इसीलिए संतान में कोई नए गुण या नई विशेषताएं नहीं आती। इसका मतलब है कि फलों और बीजों की खूबियां पहले की तरह ही होती हैं, कुछ नयापन नहीं आता। इस क्रॉस pollination में पॉलन किसी दूसरे पेड़ से आता है। हो सकता है कि उस पेड़ के फल ज्यादा मीठे हों या फल बड़े आकार के हों या रंग अलग हो, तो उस पेड़ के पॉलन जब किसी दूसरे पेड़ के फीमेल पार्ट से मिलते हैं तो आगे बनने वाले फलों और बीजों में उस पेड़ के कुछ गुण या विशेषताएं आ सकती हैं। तो इस तरह क्रॉस pollination से पेड़ों की प्रजाति में निरंतर सुधार हो सकता है। पर इससे फायदे के अलावा एक नुकसान भी हो सकता है, वह ये कि दूसरे पेड़ से अच्छे गुणों के अलावा बुरे गुण भी आ सकते हैं। इसके अलावा pollination हवा से, पानी से और बारिश से भी होता है। तो अब आप pollination के बारे में जान गए हैं, तो अब हम जानेंगे मधुमक्खियों के बारे में। मधुमक्खियां हमारी पृथ्वी के लिए क्यों जरूरी हैं? वैसे तो पेड़ पौधों में pollination और भी जीवों द्वारा किया जाता है, लेकिन मधुमक्खियां इस काम में सबसे ज्यादा माहिर या एक्सपर्ट होती हैं, या ऐसा भी कह सकते हैं कि मधुमक्खियां बहुत मेहनती होती हैं। मधुमक्खियों की एक सिंगल कॉलोनी अकेले एक दिन में लगभग तीन मिलियन फूलों को पॉलिनेट कर सकती हैं। दुनिया भर में जितने पेड़ पौधों में फूल खिलते हैं उनमें से लगभग पैंतीस प्रतिशत फूलों को अकेले मधुमक्खियां और इनकी प्रजातियां ही पॉलिनेट करती हैं। और जितनी तरह की फसलें मनुष्य द्वारा उगाई जाती हैं उनमें से लगभग अस्सी प्रतिशत को सिर्फ मधुमक्खियां और उनकी प्रजातियां ही पॉलिनेट करती हैं। अब आगे हम कुछ फसलों के नाम जानेंगे जो मुख्यतः मधुमक्खियों द्वारा पॉलिनेट किए जाते हैं। यहाँ हम इस वीडियो के पहले पार्ट को खत्म कर रहे हैं। वीडियो की लंबाई अधिक होने की वजह से इसे दो भागों में बनाया गया है और ये पार्ट वन है। आगे का भाग आपको पार्ट टू में देखना होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया और आपने इससे कुछ नया सीखा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हमारे जानकारी भरे वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। और हमें कमेंट कीजिए यदि आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं। आप सोशल मीडिया पर भी हमसे जुड़ सकते हैं।
तो और भी जानकारी भरे वीडियोस के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।